आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा कि वसी किरण में कौन कौन से साब्धानिया रखने चाहिए उन सभी साब्धानियों में से सबसे उपर है वह चमड़े की किसी भी प्रकार की वस्तों है उसको आप छू भी ने सकते चमड़े की कोई भी बनी हो जाचे जूते हो गए जब बैल्ट हो गए किसी भी चीज को आप छू नहीं सकते अगर आप वसी करना चाहते हैं जो कि किसी की खाल से किसी की चर्वी से बना हुआ है वो चमड़े के जूते हो चमड़े की बैल्ट जैकेट उस चीज का प्रियोग नहीं कर सकते अगर आप इन चमड़े की वस्तों को पर्योग करोगे तो आपकी कोई भी साधना कोई भी वशीकरन नहीं लग पाएगा अगर आप साधना कर रहे हो यह अगर आप वशीकरन कर रहे हो और आप चमड़ी के वश्तु को पर्योग भी कर रहे हैं तो आपका जो भी अपने फल मागा है वो आपको प्राप नहीं हमारे आसन होते हैं उनको पहले ही पवित्र किया जाता है जिससे कि हम किसी भी आसन को टच कर सकते हैं तो इस आसन के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा लेकिन अभी के लिए आप ठ्यान रखिए कि आपको किसी भी चमड़े की चीज का परियोग नहीं क साधना के दिनों में और आप नीचे दियो हैं नंबर पर आप कांडेक्ट कर सकते हैं ओम नमेशिवाई